तो आज हम लोग आप लोके सामने एक और नया अपडेट जी एससी द्वारा निकाला गया बात को आपके सामने लेकर के आये हैं वो क्या बात है कि नियुक्ती नियमावली पर बहुत ज़्यादा चर्चा है ये चर्चा इतने बड़ा विशाई लेकर के आगे बड़ा था कि ये कोट तक ये बात से लिगए हैं कोट ने भी टिपनी किया इसके बाद जो है इस पर गजट प्रकासित किया गया क्या है ये अब बता रहे हैं ध्यान दिजे ये क्या कहता है कि जब भी कोई सनातक इस तरिया निकाली जाएगी वैकेंसी निकलेगा अभी आने वाली है वैकेंसी डॉंट वरी अब जो इसमें माली जी ग्रिजुएशन का फाइनल एयर चल रहा है मैं भर सकता हो कि नहीं गत्रोबल मी सब्सक्राइए कि अब डाइरेक्ली यह चीज कह दिया गया है जो फॉर्म भरने का ढाखरी डेट फॉर्म भरने का जो याद रखी क्या बोल रहा हैं लास्ट डेट त्यों और ही भी तक आपको उतिन होना अविश्यक्त कर दिया गया है पहले क्या होता था कि जो वैकेंसी निकाली है वो वैकेंसी अगर क्या होती थी कि आप फाइनल एर में हो चल रहे हो एपीरिंग हो अर्थात तो एपीरिंग में भी आप भर सकते थे अब ऐसा बात नहीं है इस बात को याद रखिएगा यह पहली बात तो इस नियमावली से निकल करके आ रहा है ठीक है कि आपको पास होना जरूरी है तब ही जाका आप फार्म को भर पाइएंगा एपीरिंग नहीं भर सकते हैं तीसरा दूसरा बात यह जो नियमावली प्रकासित होने की बात है अभी लोग डिसकस कर रहे हैं आपको पता है पहले से यह चीज डिसकस किया हुआ है कि अगर कोई student मतलब अगर कोई student जार्खन के निवासी है लेकिन बाहर वह पढ़े लिखे हैं लेकिन वह अगर आपका आरक्षण नीती जार्खन के अंडर में आता है मतलब क्या SC ST OBC यह सब च है जनरल कंडिडेट है तो तेंद ट्वेल तो आपको जहरकंड से पास करना ही पड़ेगा तब ही आप इस भर को भर सकते हैं आरक्चन नीती जहरकंड आरक्चन नीती जहरकंड को तभी आपको एक्जाम में बढ़ पाईएगा मतलब पहले आप हिंदी में पास होईए उसके साथ माली कोई एक भासा जोड़ देगा इंगलिस जोड़ दिया जैसे कि आप लोग CGL का प्रिपरेशन कर रहे हैं हिंदी इंगलिस पहला पेपर है उसी तरह से हिंदी आपको घ्य CGL में जो सूची मिली थी वही सूची के आधार पर अभी हम लोग चलेंगे तो जो भी जनजाती भासा है उसमें से कोई एक आपको पास करना पड़ेगा तभी आप धारकण में सरकारी नौकरी कर पाईएगा भविस्य का बात है यहां पे कंप्यूटर टाइपिंग का एकजाम होगा तो वह एक बात अलग हो जा रहा है मैं सनातक का बात कर रहा हूं वहां पे यह लिखने का जरूत नहीं नोटिफिकेशन में गजट पास कर दिया गया है एक बार लिख दिया यह चीज होगी कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट आपका होना ही है चाहे आप क 25 वर्ड पर मिनट जो है हिंदी में टाइपिंग होगा इस बात को याद रखेगा हिंदी और इंगलिस दोनों का टाइपिंग होगा आपका 25 वर्ड पर मिनट जो है आपको टाइप करना पड़ेगा और 30 वर्ड पर मिनट इंगलिस में टाइप करना पड़ेगा अगर इसमे में जो भी चीज आई थी मैंने आपको इस अपडेट के द्वारा बता दिया अब इसमें आने वाले न्यू वेकेंसी के बारे में जो वेकेंसी आने वाली है इस चैनल पर ही आपको मिलेगा इसलिए चैनल को सस्क्राइब करकर रखिए अगर ये जानकारी आपको अच्छा लोगों तक भी पहुँच सके हैं थैंक यू सो मच